नमस्ते, kitchen k kings channel में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बनाएंगे spring rolls, जो कि हम बाहर से जब मंगवाते हैं तो बड़े ही चाव के साथ हम उसे खाते हैं क्योंकि ये बहुत ही स्वाद बनते हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी और बहुत ही क्रंची बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं noodles को उबालूंगी। उसके लिए मैंने यहाँ पर पानी लिया है। पानी में मैं नमक और oil ऐड करूँगी। noodles आप पानी में तब डालें जब पानी एकदम गर्म हो चुका हो। ये देखिए पानी गर्म है, इसमें मैं noodles ऐड कर दूँगी। इन्हें हम उबालेंगे और जब तक हमारे noodles उबल रहे हैं हम लोग यहाँ पर डो रेडी कर लेते हैं। डो के लिए मैंने यहाँ पर पूरा maida नहीं लिया है, डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है, इसलिए मैंने आधा आटा और आधा maida लिया है। आप चाहें तो पूरे आटे के या फिर पूरे मैदे के बना सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें नमक और थोड़ी सी मिर्ची ऐड करी है और हम इसमें क्रिस्पीनेस लाने के लिए थोड़ा सा oil ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर oil दो चम्मच ऐड किया है। बस अब हम इन्हें मिलाएंगे और धीरे धीरे इसमें पानी ऐड करके आटे जैसा डो रेडी कर लेंगे। जब तक आटा रेडी हो रहा है आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। ये देखिए आप धीरे धीरे आटा लगाएं, पानी आप धीरे धीरे डालें, अगर एक साथ हम डाल देंगे तो लम्स डल जाएंगी। ये देखिए आटा हमारा रेडी है। बस मैं इसे इकट्ठा करूँगी और साइड रख दूँगी क्योंकि ये कुछ टाइम लेने के बाद खुद ही एकदम अच्छे से रेडी हो जाता है। ये देखिए noodles हमारे रेडी है। बस पानी निकाल दूँगी और अब हम noodles को रेडी करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर अनियंस को लंबा लंबा काट लिया है। पहले मैं अनियंस ऐड करूँगी, यानी प्याज ऐड करूँगी। प्याज ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कटी हुई hari mirch। आपके पास जो भी सब्जियां हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें शिमला मिर्च, प्याज, hari mirch और patta gobi ऐड करी है, जो कि एक नॉर्मल हम noodles में ऐड करते हैं। आप चाहें अपनी पसंद की सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। हम इन्हें high flame पे तीन से चार मिनट पकाएंगे और उसके बाद हम इसमें सॉसेस और मसाले ऐड करेंगे। एकदम अच्छे से हम सब्जियों को मिक्स करेंगे। फ्लेम को आप लो मत करें, high flame पे आप सब्जियों को अच्छे से सौटे कर लें। ये देखिए सब्जियां हमारी सौटे हो चुकी हैं। अब मैं इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक ऐड करने के बाद मैं इसमें सॉस ऐड करूंगी। सॉस को हम अच्छे से सब्जियों के साथ पका लेंगे। आप जो भी सॉस सब्जियों में डालें आप अच्छे से उसे ज़रूर पका लें। इससे एक रिफ़्रेशिंग टेस्ट और बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आता है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है शेज़वान चटनी, जो कि हमने घर पे बनाई है। आप इसकी वीडियो भी हमारे पेज पे ज़रूर चेक करें। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी soya sauce. देखिए ज़्यादा soya sauce अगर हम डालते हैं तो noodles एकदम कड़वे हो जाते हैं और मेरी फैमिली में ज़्यादा soya sauce पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैंने कम ऐड किया है।
आप चाहें तो ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं noodles को ऐड करूँगी। अब मैंने यहाँ पर पतले वाले जो noodles आते हैं वो लिए हैं। अगर आप चाहें तो आप मोटे वाले noodles भी ज़रूर ले सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। जैसी जिसको पसंद हो आप वैसे इसे बनाएं। अब हम मिक्स करेंगे। ये देखिए, मिक्स करने की भी बहुत कंप्लेंट्स रहती हैं कि मिक्स नहीं होते हैं, साइड में ऐसे के ऐसे पड़े रह जाते हैं, नीचे लग जाते हैं। तो आप क्या करें, जब आप noodles को डालें तब चाहे तो आप फ्लेम को कम कर दें और चम्मच से जैसे मैंने आपको दिखाया वैसे उठाकर बनाएं। noodles रेडी हो चुके हैं। अब हम बनाएंगे स्प्रिंग रोल की शीट। स्प्रिंग रोल की शीट के लिए बस हम सेम वही प्रोसेस यूज़ करेंगे जो हम roti बनाने के लिए करते हैं। बस हम जो शीट है उसे एकदम पतला, बहुत ही पतला हम उसे बनाएंगे। जितना पतला आप उसे बनाएंगे उतना ही क्रिस्पी और उतनी ही जल्दी वो पकेंगे। ये देखिए, एकदम मैंने एकदम छोटा सा यहाँ पर बॉल लिया था, उससे मैंने इतनी बड़ी इसकी roti बना दी है। एकदम पतला पतला आप इसे बेलें। ये देखिए, जैसा मैं बेल रही हूँ आप इसको ऐसे ही बेलें। साइड्स को हम कवर करने के लिए यानी पैक करने के लिए मैंने यहाँ पर maida को पानी में घोलकर रेडी कर लिया है। तो चलिए अब हम स्प्रिंग रोल को रेडी करते हैं। ये देखिए, आप पहले यहाँ पर noodles को डालें। noodles को आप एकदम साइड्स तक ना डालें, सेंटर में थोड़ा सा नीचे डालें उसे, और फिर ये देखिए एक साइड से उठाकर और दूसरी साइड से आप इसे ऐसे उठाकर सील कर दें। दूसरी तरफ से भी ऐसे ही हम उठा के उसे बंद करेंगे। ये देखिए, अब ये सील हो चुके हैं तो noodles साइड से बाहर नहीं निकलेंगे। अब हमने जो मिक्सचर रेडी किया था वो मैं यहाँ पर साइड्स में लगाऊंगी। इससे ये एकदम अच्छे से पैक हो जाएगा और ये बिल्कुल भी फटेगा नहीं जब हम इसे oil में डालेंगे। ये देखिए, आप इसे ऐसे फोल्ड करें। बस ये इतने ही इजी हैं बनाने के लिए। अब ऐसे ही सारे spring rolls मैं रेडी कर लूँगी और फिर अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से सील हो चुके हैं। तेल को आप लो ही रखें, यानी कि उसकी जो, जो टेम्परेचर है वो आप लो रखें, नहीं तो ये नीचे से जल जाएंगे क्योंकि sheets हमने बहुत पतली बनाई हैं। तीन spring rolls मैंने रेडी किए थे, तीनों ही मैं इसमें डाल दूँगी। oil को आप मीडियम गर्म करें और उसके बाद ही इन्हें डालें। ये देखिए, ये मैंने डाल दिए हैं। बस अब हम इन्हें पलटेंगे और spring rolls हमारे रेडी हो जाएंगे। धीरे धीरे आप इन्हें पलटें। अगर आप चम्मच की सहायता से इसे नहीं पलटना चाहते तो आप जो भी आप जिससे कंफर्टेबल हो आप वो यूज़ कर लें। ये देखिए spring rolls रेडी हैं। बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। फ्लेम को आप पूरे spring rolls जब आप तलें तो उन्हें लो ही रखें। ये देखिए रेडी है। बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। ऐसे ही सारे spring rolls आप रेडी करें। ये देखिए कितने क्रंची और कितने क्रिस्पी बने हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। spring rolls की रेसिपी आप घर पे बनाएं और उसके बाद हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।